Hi friends, welcome back to my channel V beauty art and idea channel में स्वागत है आपका। मैं meesho के प्रोडक्ट जो परचेस करती हूँ वो honest रिव्यूज़ यहाँ पे दिखाती हूँ। कुछ गड़बड़ी है या कुछ प्रॉब्लम आता है वो भी मैं आपसे शेयर करती हूँ। तो यहाँ पे कुछ अब की बार मेरे साथ कुछ इस तरह से हुआ है। यहाँ पे मैंने दो अगरबत्ती के स्टैंड देखी हूँ, उसका रेट है कि वन फिफ्टी थ्री रुपीज़ और बाजू में वन सेवेंटी वन रुपीज़ का उन्होंने कट कर दिया। मुझे लगा कि पहले इसका rate one seventy one rupees था, अब अभी वन फिफ्टी थ्री रुपीज़ में ये मिल रहा है और कस्टमर को कंफ्यूज किया जा रहा है। पे वन फिफ्टी थ्री रुपीज़ देख के मैंने ऑनलाइन में पहले से ही इसे पे कर दी हूँ। यहाँ पे इन लोगों ने वन सिक्सटी एट रुपीज़ में प्रोडक्ट्स वालों ने ट्वेंटी परसेंट डिस्काउंट दे के मुझे सब कुछ काट के ये करके वन फोर्टी सेवन रुपीज़ में ये प्रोडक्ट मिला है। लेकिन फ्रेंड्स, अगर ये लोग मुझे डिस्काउंट देना चाहते थे तो वन फिफ्टी थ्री रुपीज़ में डिस्काउंट देना चाहिए ना, वन सिक्सटी एट रुपीज़ में नहीं, जो कि आपने काट दिया अमाउंट को, उसमें से क्यों डिस्काउंट दिया? या तो आप सीधा सीधा लिख देते कि डिस्काउंट बोल के, ये कस्टमर के साथ गलत है ना, कस्टमर को आप गुमराह कर रहे हो ना। तो फ्रेंड्स, इसके ऊपर आपकी क्या राय है मुझे बताना, ये मुझे कुछ सही नहीं लगा है, मुझे लगता है कहीं कुछ गलत है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं इसे कट करके इसे ओपन कर ले रही हूँ। इसकी पैकिंग ठीक है, इसके अंदर कुछ पेपर भी निकला है, तो इस पेपर के अंदर क्या है वो भी देख लेते हैं। तो इस पेपर के अंदर फ्रेंड्स कुछ मेरा घर का एड्रेस और इन्होंने जो बिल बनाया था वही है कि इसके अंदर आपको कैसे डिस्काउंट मिला है क्या नहीं। बट ये एक चीज़ मुझे थोड़ा सा निराश कर दी है। तो आपने वन फिफ्टी थ्री रुपीज़ लिखा है तो वन फिफ्टी थ्री रुपीज़ के ऊपर ही मुझे डिस्काउंट देना चाहिए था, जो कि आपने वन सेवेंटी रुपीज़ कट कर दिया है तो उसके ऊपर नहीं करना चाहिए था। वन सिक्सटी यहाँ पे भी देख सकते हो, वन सिक्सटी एट रुपीज़ के अंदर मुझे ये मिला है, ठीक है। चलो इसे साइड में कर लेते हैं और अब इस पेपर को ओपन कर लेंगे। तो ये इसकी पैकिंग काफ़ी हद तक ठीक है फ्रेंड्स, क्योंकि इस तरह के पेपर से इसकी पैकिंग करने से आ, अंदर का जो प्रोडक्ट है वो डैमेज नहीं होता है। फ्रेंड्स, ये मुझे लगता है यहाँ पे डिस्काउंट के नाम पे कस्टमर को कुछ गुमराह कर रहे हैं। तो आपकी क्या राय है मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताना, ठीक है। चलो इसे साइड में रख लेते हैं। अब आप देख सकते हो बॉक्स काफ़ी हद तक डैमेज हो चुका है। I hope कि अंदर का प्रोडक्ट अच्छे से निकले। यहाँ पे इन्होंने जो इमेज में दिखाया था उसी तरह से मुझे दो अगरबत्ती के स्टैंड मिल चुके हैं। तो इसे मैं कवर से बाहर निकाल देती हूँ। ये अगरबत्ती के स्टैंड काफ़ी अच्छे होते हैं फ्रेंड्स। चलो इसे कवर से बाहर निकाल लेती हूँ। स्टील तो काफ़ी अच्छा लग रहा है, आप देख सकते हो प्रोडक्ट भी काफ़ी अच्छा है। तो चलो अंदर से भी देखते हैं इसे ओपन करके। इसे इस तरह से ओपन कर लेना है और नीचे की साइड में यहाँ से आपको अगरबत्ती लगाना है। इसमें कुछ ब्लैक कलर का डॉट दिख रहा है इस तरह से अगरबत्ती का स्टैंड यूज़ करने से आपको अगरबत्ती की जो राख रहती है वो इसके अंदर ही रहेगी, आपको क्लीन करने में बहुत आसान हो जाएगा। ये जो अगरबत्ती के स्टैंड है ये काफ़ी अच्छे हैं फ्रेंड्स, इसका जो स्टील है वो भी अच्छा है। मुझको ये दोनों मिलके वन फोर्टी सेवन रुपीज़ में मिले हैं। यहाँ पे कुछ ब्लैक कलर के डॉट्स हैं और इसके ऊपर नहीं है। तो वन फोर्टी सेवन रुपीज़ में यार काफ़ी अच्छे आ, मतलब काफ़ी अच्छा स्टील है इसका। आप भी परचेस कर सकते हो फ्रेंड्स। यहाँ पे मैंने दोनों स्टैंड इसलिए ली हूँ, एक स्टैंड मैं मंदिर में यूज़ करने वाली हूँ और एक स्टैंड में मच्छर की अगरबत्ती लगाती हूँ तो उसकी राख पूरे घर में उधर इधर फैल जाती है फ़ैन की हवा से। अभी नहीं फैलेगी, ये इसके अंदर ही रहेगी। प्रोडक्ट काफ़ी अच्छा है फ्रेंड्स। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना, सब्सक्राइब भी कर देना, बेल आइकॉन क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर देना फ्रेंड्स। नई वीडियो के साथ फिर जल्दी मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।